इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा अधीनस्थ बोर्ड यानी कि R S M S S B board द्वारा आज 3 मार्च को आयोजित हुए संगणक भर्ती परीक्षा के लिए। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कैटेगरी वाइज पदों की संख्या, लास्ट बार इस भर्ती परीक्षा में कितनी कट ऑफ गई थी और इस बार कितनी जा सकती है उसके बारे में चर्चा करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल पर आपको थोड़ी देर बाद आज के पेपर का एनालिसिस भी देखने को मिलेगा, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा पदों की संख्या कैटेगरी वाइज और उसके बाद बात करूंगा लास्ट बार कट ऑफ कितनी गई थी और इस बार आपकी एकदम सटीक कट ऑफ बताने के लिए किन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है उसके बारे में चर्चा करूंगा। इसलिए अगर अभी तक वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आपको बताता हूँ, संगणक भर्ती परीक्षा 2023 का नोटिफिकेशन जारी हुआ था तो उसमें स्पष्ट रूप से लिखा था कुल पाँच सौ तिरासी पदों पर यह भर्ती परीक्षा आयोजित की गई है आज, जिसमें नॉन टीएसपी के 512 पद थे और टीएसपी के इकहत्तर पद थे। अब नॉन टीएसपी में 512 कैटेगरी वाइज और टीएसपी के इकहत्तर कैटेगरी वाइज पदों की संख्या के बारे में जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले मैं नॉन टीएसपी में बात करूंगा। तो नॉन टीएसपी में आपको मालूम है टोटल 512 पद है। अब इन 512 पदों में देखा जाए तो जनरल कैटेगरी के एक सौ उनतीस पद है, अनुसूचित जाति के है आपके सत्तावन पद, अनुसूचित जनजाति के आपके तैंतालीस पद है, अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो पिचहत्तर पद है, अति पिछड़ा वर्ग की बात करें तो अठारह पद है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की बात करें तो छत्तीस पद है, जनरल कैटेगरी सभी में बात कर रहा हूँ, और बारह जिले की सहरिया जनजाति की बात करें तो तीन पद है। अब हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में देखा जाए तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में आप देख सकते हो विशेष योग्य जन में बी एल वी के छः, एच आई के छः पद, एल डी सी पी के पाँच, M I S L D M D के सात, विभागीय मंत्रालय कर्मचारी के चौंसठ पद हैं। और भूतपूर्व सैनिक की बात करें तो इसमें जनरल के पच्चीस, एस सी के दस, एस टी के सात, ओ बी सी के तेरह, एम बी सी के तीन और ई डब्ल्यू एस के छः पद है। उत्कृष्ट खिलाड़ी की बात करें तो दस पदों पर यह भर्ती परीक्षा आयोजित की गई है। अब टीएसपी की बात करें तो टीएसपी में टोटल आपके इकहत्तर पदों पर यह भर्ती परीक्षा आज आयोजित हुई है, जिसमें जनरल कैटेगरी के इक्कीस पद थे, अनुसूचित जाति के दो पद थे और अनुसूचित जनजाति के छब्बीस पद थे। तो ये तो आपके थे पदों के बारे में। इसके बाद हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में बात करूं टीएसपी में तो बीएलवी में आप देख सकते हैं दो पद, एचआई के एक, एलडीसीपी में दो पदों पर यह भर्ती परीक्षा आयोजित हुई है। विभागीय मंत्रालय कर्मचारी में सात पद थे। एक्स सर्विसमैन में देखा जाए तो जनरल कैटेगरी में पाँच पद थे, एससी में एक थे, ओबीसी में एक थे और उत्कृष्ट खिलाड़ी में एक पद था। तो ये थी पदों की संख्या। अब मैं बात करूंगा लास्ट बार ये कट ऑफ कितनी गई थी, कट ऑफ कितने में से रही थी उसके बारे में चर्चा करूंगा। लास्ट बार पद कितने थे, क्योंकि एकदम सटीक कट ऑफ का एनालिसिस करने के लिए हमें तीन बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है।
एक तो कि पेपर में उपस्थिति कितनी रही थी, दूसरा पेपर का लेवल कैसा था, और तीसरा इस एग्जाम के लिए पदों की संख्या कितनी है और कितने लोगों ने उनकी एग्जाम दिया। तो ये तीन बातों का ध्यान बहुत ज़रूरी है हमें रखना, तभी हम एकदम सटीक एनालिसिस कर सकते हैं। और आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आज का पेपर का लेवल कैसा रहा है, आपने कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, अटैम्प्ट कितने किए और उसमें से कितने आपके सही हो रहे हैं। ये सभी जानकारी आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि इवनिंग में मैं आपके लिए एकदम सटीक कट ऑफ लेके आऊँगा, जिसमें सभी एनालिसिस देख के ही आपको बताऊंगा कि इस बार आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। उससे पहले लास्ट बार आप देख सकते हो कट ऑफ कितनी गई थी। कट ऑफ बताने से पहले आपको पेपर का लेवल कैसा था, सॉरी पेपर का लेवल नहीं, पेपर का मेथड क्या था वो आप सबको मालूम ही है। इस बार आपको पांच ऑप्शन देखने को मिला, यानी कि अगर आपने पांचों ऑप्शन नहीं भरा है या फिर कोई भी क्वेश्चन को खाली छोड़ दिया तो आपके नंबर कट जाएंगे, क्योंकि पांचवें गोले को लेकर इंस्ट्रक्शन पहले ही दे चुके थे अधीनस्थ बोर्ड और आरपीएससी दोनों दे चुकी है कि आपके पेपर लेवल में जो पेपर की संख्या, पेपर में प्रश्नों की संख्या है, उससे अगर 10% से ज़्यादा अगर आपने खाली छोड़े तो आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा। यानी कि आज के पेपर में 100 क्वेश्चन थे, अगर आपने 10 से ज़्यादा क्वेश्चन खाली छोड़ दिए तो आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा, और अगर 10 से कम खाली छोड़े तो आपके उस हिसाब से नेगेटिव के तौर पर नंबर काट दिए जाएंगे। इसलिए आज के पेपर में आपको एक भी क्वेश्चन खाली नहीं छोड़ना था, नहीं आ रहा था तो, तो आपको पांचों ऑप्शन फिल करना था। और मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स 40% लाना सबको जरूरी है, यानी कि आज का पेपर 100 नंबर का था तो इसमें 40 नंबर तो लाना जरूरी है, चाहे कट ऑफ कितनी भी जाए। अगर आपका 40 से कम आ रहा है तो कोई कट ऑफ नहीं निकलेगी, यानी कि जो फर्स्ट स्टूडेंट आ रहा है टॉप, उसके अगर उनचालीस नंबर आ रहे हैं तो रिजल्ट में कोई भी सिलेक्शन किसी का नहीं होगा। मिनिमम 40 नंबर लाने कंपलसरी है। ये जब नोटिफिकेशन जारी किया था तो उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ था। और लास्ट ईयर की तुलना में इस बार देखा जाए तो बहुत चेंज है। क्या चेंज है? लास्ट ईयर पदों की संख्या भी कम थी, कितने थे? 250 पद थे। और इस बार अभी मैंने दिखाया कितने पद थे आपके, अभी मैंने ऊपर आपको बताया 500 के समथिंग कुछ पद थे, पाँच सौ तिरासी पद थे। यानी कि लास्ट ईयर की तुलना में लगभग दो गुने पद, दो गुने से भी थोड़े ज़्यादा हैं, इतने पदों पर यह भर्ती परीक्षा इस बार आयोजित हुई है। और आप कट ऑफ देख सकते हो लास्ट ईयर कितनी रही थी और इस बार कितनी रहेगी, इस पर मैं आपके लिए शाम को एक वीडियो लेके आऊँगा, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। लेकिन उससे पहले आपको कमेंट बॉक्स में भी बताना बहुत ज़रूरी है कि आज का पेपर का लेवल आपका कैसा रहा है, आपने कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, उसमें से कितने सही हो रहे, एकदम सटीक आपको जानकारी देनी होगी। अब बात करता हूँ ये कट ऑफ जो मैं बता रहा हूँ स्क्रीन पर, लास्ट ईयर 2021 में ये भर्ती परीक्षा आयोजित हुई थी, उसमें दो गुना की कट ऑफ बताने जा रहा हूँ आपको। इसमें आप देख सकते हो ये कट ऑफ 100 में से है। जनरल की रही थी 66.89, फीमेल की रही थी 61.30, डब्ल्यूडी की रही थी 40.74, डीवी की रही थी 44.53। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में जनरल की रही थी 63.23, फीमेल की 57.58 रही थी, उसके बाद एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में जनरल की कट ऑफ रही थी 52.35, फीमेल की 43.35। उसके बाद एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में जनरल की रही थी 55.53, फीमेल की रही थी 45.82। उसके बाद ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में जनरल की कट ऑफ रही थी 65.38, फीमेल की रही थी 56.51। एमबीसी कैटेगरी की बात करें तो एमबीसी की जनरल की बात करें तो 60.359, फीमेल की देखें तो 40.7692 रही है। उसके बाद सहरिया की बात करें तो कोई नहीं है। तो ये तो आपके थे हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, वो तो आपकी थी नॉन टीएसपी की। अब नॉन टीएसपी में हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की कट ऑफ कितनी रही है उसके बारे में जानकारी दूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में बी एल बी की 37.94 रही, एच आई की 39.12 रही, एल डी सी पी की 42.38 रही है, डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री एम्प्लॉय की 40.41 रही है, एक्स सर्विसमैन की 35.20 रही है और स्पोर्ट्समैन की 40.07 रही है। अब टीएसपी एरिया में बात करें तो टीएसपी में जनरल की आप देख सकते हो 49.28 रही है, फीमेल की 40.10 रही है। एससी कैटेगरी में जनरल की बात करें तो 40.97 रही है। उसके बाद एसटी कैटेगरी में जनरल की बात करें तो 41.25 कट ऑफ रही है। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में बी एल बी की कट ऑफ 57.28 रही है, डिपार्टमेंट मिनिस्ट्रियल एम्प्लॉय की रही है 46.5385। तो ये थी आपके 2021 में जो संगणक भर्ती परीक्षा आयोजित हुई थी उसकी कट ऑफ। इस बार की कट ऑफ पर मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, इवनिंग में वीडियो लेकर आऊँगा, एकदम सटीक कट ऑफ, सभी बातों का ध्यान रखकर कि पेपर का लेवल कैसा रहा, पदों की संख्या, उनकी अटेंडेंस, इन सभी बातों को मद्देनजर रखते हुए आपके लिए एकदम सटीक कट ऑफ लाऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना होगा कि आज के पेपर का लेवल आपका कैसा रहा है, आपने कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, कितने सही हो रहे, कितने गलत हो रहे, ये संपूर्ण जानकारी आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बतानी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।